140 करोड़ देशवासियों का टूटा दिल, विनेश फोगाट फाइनल मैच से हुई बाहर। फाइनल से पहले अयोग्य घोषित हुई विनेश फोगाट, नहीं मिलेगा कोई मेडल। लड़ते लड़खड़ाते पहुंची थी फाइनल, लेकिन टूट गया दिल। भारत के लिए पेरिस ओलंपिक में अब तक की सबसे दिल तोड़ने वाली खबर सामने आई है, जहां गोल्ड मेडल जीतने की दावेदार पहलवान विनेश फोगाट फाइनल मैच से पहले ही बाहर हो गई है। पेरिस ओलंपिक में आज रात को उनका मुकाबला अमेरिका की सारा हिलब्रांड से होना था। वहीं ओवरवेट होने की वजह से विनेश को ओलंपिक से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। वो 50 किलो भार वर्ग फाइनल मुकाबले खेलने के लिए मैदान पर नहीं उतर पाएंगी। विनेश फोगाट मैच से पहले लिए गए कारण में 50 किलोग्राम वेट से थोड़ी ज्यादा पाए गए, मतलब कि 100 ग्राम वेट उनका ज्यादा था, जिसके कारण उनको फाइनल मैच से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है। आपको बता दें कि भारतीय पहलवान विनेश फोगाट ने पेरिस ओलंपिक के लिए फाइनल में पहुंचकर इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करा दिया था। किसी भी ओलंपिक के फाइनल में जगह बनाने वाली वह पहली महिला पहलवान बनी थी। एक दिन में सब कुछ बदल गया और गोल्ड मेडल की दावेदार इस धुरंधर को ओलंपिक से ही बाहर होना पड़ गया। रूल्स के मुताबिक विनेश सिल्वर मेडल के भी योग्य नहीं रह पाएंगी। इसके बाद 50 केजी कैटेगरी में सिर्फ गोल्ड और ब्रॉन्ज मेडल दिया जाएगा। हालांकि अयोग्य करार दिए जाने के बाद अब फाइनल मैच भी नहीं होगा। विनेश को कोई मेडल भी नहीं मिलेगा। इससे पहले के मुकाबले में विनेश का वजन तय कैटेगरी के हिसाब था। वहीं भारतीय ओलंपिक संघ ने इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि विनेश फोगाट को वजन ज्यादा होने की वजह से अयोग्य घोषित कर दिया गया है। संघ ने कहा है कि भारतीय दल को इस बात का दुख है कि महिला कुश्ती के 50 किलोग्राम वर्ग से विनेश फोगाट को अयोग्य घोषित कर दिया गया है। रात भर टीम द्वारा किए गए बेहतरीन प्रयासों के बावजूद आज सुबह उनका वजन 50 किलोग्राम से कुछ ग्राम अधिक था और इस समय दल द्वारा कोई और टिप्पणी नहीं की जाएगी। भारतीय दल आपसे विनेश की निजता का सम्मान करने का अनुरोध करता है और वो मौजूदा प्रतियोगिताओं पर ध्यान केंद्रित करना चाहेगा। वहीं इसके बारे में पता चलने पर विनेश फोगाट की तबीयत खराब हो गई है और खेल एक्सपर्ट मौर्या मजुमदार के मुताबिक विनेश बेहोश हो गई है और उन्हें क्लिनिक में भर्ती कराया गया है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के प्रधान पीटी उषा भी उनसे मिलने के लिए पहुंच रही है। जानकारी मिली है कि रात में जब विनेश का वजन किया गया तो वो करीब बावन किलो था, लेकिन इसके बाद विनेश पूरी रात सोई नहीं और अपना वजन कम करने के प्रयास में लगी रही। उनका वजन कम हुआ भी, लेकिन जब फाइनल से पहले फिर से उनका वजन किया गया तो मानक से करीब 100 ग्राम ज्यादा था और इस 100 ग्राम वजन की वजह से ही उन्हें इस इवेंट से ही बाहर कर दिया गया। बताया जाता है कि फाइनल वजन के बाद भारतीय प्रतिनिधि मंडल से यह मांग की कि उन्हें कुछ और वक्त दिया जाए ताकि वो 100 ग्राम वजन को भी कम कर सके, लेकिन इसकी परमिशन तक नहीं दी गई। विनेश फोगाट इससे पहले तिरपन किलो भार वर्ग में ही हिस्सा लेती रही हैं, लेकिन इस बार उन्होंने 50 किलो वाले वर्ग में हिस्सा लिया और ओलंपिक क्वालिफायर के दौरान भी उन्हें इसी तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा था, जहां पर वो बहुत कम अंतर से कट में पहुंची थी। फोगाट ओलंपिक के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान बनी थी। बाकी 140 करोड़ देशवासियों का सपना चकनाचूर हो गया।
बाकी इस खबर को लेकर आप क्या कुछ भी कहेंगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और देखते रहें Sach Talks news.